किसी ने सच ही कहा है कि कोई भी काम मजबूत इरादों और लगन के साथ किया जाए तो काम्याभी कदम चूनती है बुलंद होसले कम्यों की बैसाखी नहीं पकड़ते बलकि वो मुश्किलों की दिबारे पान कर मन्जिल हासिल किया करते हैं कुछ ऐसा ही कर रहे हैं संदीप सेंग जिन्होंने फ्रीस्टाइल फुटबॉल के अपने हुनर को इस तरह से तराशा है कि देखने बाले कहे उठते हैं अमेजिंग लाखों करोडों फैंस के दिल की धड़कने तेज हो जाती हैं जब दूसरी टीम मेंबर्स को छगाते हुए वर्ल्ड के टॉप फुटबॉलर्स रोनाल्डो या लियोनेल मेसी हावा के छोके की तरह आगे बढ़ते हैं इनकी करिश्माई खेल के दुनिया भर में दीवाने है और आएए अब आपको मिलवाते हैं स्माल टाउन वॉंडर बॉई संदीब से जिनकी फुटबॉल के साथ प्रफॉर्मेंस देखकर आप चौक जाएंगे संदीब का जबदस टैलेंट आपको उनका फैन बना देगा बाई आपने फ्री स्टाइल कुष्टी सुनी और देखी होगी लेकिन आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं फ्री स्टाइल फुटबॉल और इसके लिए आए चलते हैं उत्तर प्रदेश के मुगल सराय जो वारानसी यानी काशी से तकरिबन 16 किलोमेटर दूर है मुगल सराय के रहने वाले संदीप ने कुछ अलग कुछ भटके कर दिखाने और अपनी पहचान बनाने के जुनून को मेहनत और लगन की तेज आच में इतना पकाया कि आज उनके टैलेंट को लोग बिना पल के जपकाये देखते हैं यूँ कहें तो संदीप आज बन चुके हैं सिटी के अमेजिंग बॉये और ये है संदीप का जादू ये बाकी फुटबॉल प्लेयर्स की तरह सिर्फ फुटबॉल खेलते नहीं बलकि फुटबॉल को अपने इशारे पर कुछ इस तरह सिनना चाते हैं जैसे ये दोनों बने हो एक दूशे के लिए एक बात बताते हैं कि जितना आसान ये देखने में लग रहा है असल में उतना है नहीं संदीब का फ्री स्टाइल सच मेतना अमेजिंग है कि लगता है कि इन्होंने फुटबॉल को जैसे हिपनोटाइस कर दिया हो अगर आप चाहते हैं कि जमाना आपका टैलेंट देखे तो आपको एक दम हटके कुछ ऐसा करना होता है जिसे देखकर लोग हैरत के समंदर में गोते लगाने को मजबूर हो जाए और संदीब का आजब घजब टैलेंट देखकर भला किसे हैरत नहीं होगी कमाल का वैलेंस, फोकस और फुटबॉल से अटूर दोस्ती भई वा संदीब मान गया आपके टैलेंट का लोहा देश के लिए कुछ कर गुजरने का जजबा रखने वाले होनहार संदीब को आखिर कहां से प्रेणा मिली जो उन्होंने फ्री स्टाइल फुटबॉल को चुना और फिर किस तरह संदीब ने अपने अनोखी टालेंट की सीड़ी पर रखा पहला कदम आए देखते हैं संदीब के इस बेमिसाल टालेंट की अजब गजब जर्नी देश का नाम रोशन करने के लिए संदीब ने फ्री स्टाइल फुटबॉल को चुना है जिसकी प्रेणा संदीब को ब्राजील के फिमज फुटबॉलर रोनाल टिंहों से मिली जब संदीप ने रोनाल्डिनो को फुटबॉल को अपने इशारों पर नजाते हुए देखा उसी वक्त संदीप ने ये तै कर लिया था कि बस इसी खेल में मुखरत हासिल करके देश दुनिया में नाम कमाना है संदीप का मानना था कि जब दुनिया में कोई फ्री स्टाइल फुटबॉल कर सकता है तो हम इंडियन्स भला क्यों पीछे रहें और फिर यही से शुरू हुआ फ्री स्टाइल फुटबॉल सीखने का सफर घौरतलब है कि संदीप को फ्री स्टाइल फुटबॉल की विधा किसी कोच या गुरू ने नहीं सिखाई बलकि उन्होंने खुद अपनी लगन और इरादों के दम पर इंटरनेट के माध्यम से इस खेल की बारीकियों को देखा समझा और सीखा कहते हैं न कि जब इंसान के अंदर खुद कुछ अलग करके दिखाने का जुनून पैदा हो जाता है तो मजबूत इरादे मन्जिल के तरब खुद बाखुद उसे लेकर चल पड़ते हैं तकरिबन चार-पास साल अपनी महनत और लगन से संदीब ने जम कर फ्री स्टाइल फुटबॉल के अपने टैलेंट को सवारा संदीब ने सीखने की प्रोसेस जारी रखी वहीं उन्होंने दिल्ली, मुंबई और पटना जैसे कई शहरों में अपने इस अमेजिंग टैलेंट की प्रफॉर्मेंस भी दी उनके इस अजब गजब कर्थब को देखकर जब लोग तारीफ और सपोर्ट करते हैं तो कुछ और बेहतर कर दिखाने का संदीब का जजबा और तेज होता है लेकिन माली हालत कमजोर होने की वज़े से संदीब एक अदर गोश और बेहतर ट्रेडिंग के लिए भी तरस आए है संदीब के दोस्त इनकी मेहनत और लगन को देखकर कहते हैं कि संदीब शहर से लेकर देश का नाम पूरी दुनिया में रौशन करेंगे में बहुत अच्छा लगता है कि हमारे वीच का एक साथ ही खेलता है उन्हें देखके लोग कहते हैं कि कितना अच्छा लगता है पुटबॉल के दिगज सितारी को देखकर आई ए खयाल ने संदीब को कुछ नया और हटके कर दिखाने की प्रेड़ना दी और अपनी मेहनत और लगन की धार से उन्होंने अपने हैरत अंगेज हुनर को खुब अच्छे से तराशा अपने इस अनोके हुनर से सबको अमेज कर देने वाले संदीब का सपना है कि वो बड़े प्लेटफॉर्म पर अपना टैलेंट दिखाएं और पूरी दुनिया में देश का नाम रोशन करें प्रेणा लेना आसान होता है लेकिन अपनी मेहनत लगन और होसले के दम पर औरों की प्रेणा बन जाना कोई आसान काम नहीं और संदीब जैसे बेमिसाल लोग कम ही होते हैं जिने देखकर उनके जजबे को सब सलाम करते हैं इसलिए हम तो जरूर कहेंगे कि All the Best संदीब आपका टेलेंट सच में है अजब भी घजब भी